बिहार सरकारद्वारा हर वर्ष 22 मार्च बिहार दिवस के रूप में मनाया जाता है बिहार दिवस के आयोजन का मुख्य उद्देशित बिहार के गौरव को स्थापित करना और बिहारी होने के गौरव का एहसास कराना है बिहार दिवस का आयोजन एक सरकारी कारिक्रम के रूप में नहीं बलकि उत्सव के रूप में मनाया गया राज्य सरकार द्वारा बिहार के स्थापना के 99 वर्ष के उपलक्ष पर मानव संसाधन विकास विभाग एवंग सूचना एवंग जन संपर्क विभाग बिहार सरकार और मगध मोटर स्पोर्ट्स क्लब के संयुक्त तत्वाधान में बिहार हेरिटेज कार रन 2011 का आयोजन किय आपके लागी हाग पटना से दिल्ली जाने वाली इस रन का उद्देश लोगों को बिहार के महत्रपूर्ण परियतन स्थल एवं धरोहरों से परचित कराना था इस यात्रा में 15 टीमों ने पटना नई दिल्ली पटना की 2500 किलोमिटर की यात्रा तै की हर गाड़ी पर विहार के चुने हुए विशय पर ब्रैंडिंग की गई थी जैसे बोध गया का महाबोधी मंदर, पावापूरी का जैन जल मंदर या मिथला की मधुबनी पेंटिंग रास्ते भर टीम लोगों से मिलकर उन्हें विहार आने के लिए प्रेरित करती और लोगों को विहार के गौरव का एहसास कराती रही 24 मार्च 2011 को विहार के माननिय मुख्य मंत्री श्री नितीश कुमारद्वारा पटना के राजभवन के समीव से इस रन को जंडा दिखा कर विदा किया गया इस समारोह में सूशना एवंग जनसंपर्ग एवंग परिवहन मंत्री श्री व्रिशन पटेल मुख्य अतिती के रूप में मौजूद थे साथ ही मानव संसाधन विकास विभाग के मंत्री श्री पीके साही और जल संसाधन विभाग के मंत्री श्री विजय चौधरी भी माननिय अधिती के रूप में यहां उपस्थित थे पटना से फ्लैग उफ के बाद जहानाबाद के जिलाधिकारी और अन्य अधिकारियों के अलावा वहाँ के स्थानिय नागरिकों ने इस स्यात्रा की भव्य स्वागत की जहानाबाद से बिहार हेरिटेज कार रन 2011 की टीमें बोध गया पहुँची और वहाँ लोगों से मिलकर उन्हें बिहार दिवस के उपहार, कैलेंडर और अन्य जानकारियां दी वहाँ विदेशियों को बिहार के गौरव शाली परमपरा से परिचित कराया गया वारानसी में भी बिहारी गौरव और जोश देखने लायक था वारानसी से ये रन बिहार का परचम लहराती हुई कानपूर पहुचे जहां वहां के स्थान या लोगों ने हेरिटेज रन में विशेश दिल्चस्पी दिखाई यहां बिहारी फिल्मों का प्रदर्शन भी किया गया बिहार की जनता इतना आगे बढ़के कर रही है कानपूर से आगरा और अंतमे दिल्ली में सिरी फोर्ड ओडिटोरियम में ये कार्वा पहुचा जहाँ इसका भव्य स्वागत हुआ वापसी के दौरान बरेली में हेरिटेज रन देर शाम को पहुँची और दूसरे दिन वहां से लखनओं के लिए रवाना हुई यात्रा के दौरान अनेक स्थानों पर प्रतिभागी टीम आम लोगों से मिलती और बाते करती और लोगों को बिहार के गौरव का एहसास कराती रही इस यात्रा के दौरान सैंकलो रिपोर्ट स्थानी और राष्ट्रिया अखबारों द्वारा चापे गए और दूरदशन और नीजी टीवी चैनलों द्वारा इसे प्रसारित किया गया बिहार के गौरव को स्थापित करने के लिए और बिहारी पन की सही छवी लोगों तक पहुचाने में ये यात्रा पूरी तरह सफल रही झाल